बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to MTP। बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे केपलर्स लॉ का, केपलर का सेकंड लॉ। तो प्रीवियस लेक्चर में हमने इसका फर्स्ट लॉ डिस्कस किया हुआ है, तो इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं केपलर का सेकंड लॉ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
बच्चों केपलर का जो पहला था उसमें हम लोगों ने ये चीज़ डिस्कस करी कि जो सन होता है ये दोनों में से एक फोकस पे रहता है, ठीक है, और जो अर्थ है या कोई भी प्लेनेट है ये सन के अराउंड में सर्कुलर, ये एक इलिप्टिकल पाथ में, ठीक है, इसके, इसके रिवॉल्व करता है इसके राउंड में, ठीक है। जैसे हम अगर ये एक इलिप्टिकल इसका ऑर्बिट बनाए किसी भी प्लेनेट का, ठीक है, तो सन का होगा इसके दोनों फोकस में से किसी एक फोकस पे रहेगा, ठीक है। तो चलिए सेकंड लॉ में हम देखते हैं आज कि केपलर ने सेकंड लॉ में क्या बताया। हम एज्यूम करते हैं कि इस पॉइंट पर अभी सन है, फोकस नंबर एफ वन पर अभी सन है, और ये एक जगह है जहाँ पर प्लेनेट है, ठीक है। तो हम एक लाइन ड्रॉ करते हैं इस सन से इस प्लेनेट की तरफ, एक इसको मैं नाम दूंगा पी, ये एक पोजीशन वेक्टर है, ठीक है। और बेटा कुछ टाइम के बाद क्या होगा, ये जो प्लेनेट होगा ये अपनी पोजीशन डेफिनेटली चेंज करेगा और टाइम लगेगा, उस टाइम को हम रिप्रेजेंट करेंगे बाय टी वन, ठीक है। अच्छा, जो ये पोजीशन वेक्टर है इसके साथ क्या होगा, ऐसा लगता है कि ये चेंज होगा, ये इस स्पॉट से उस स्पॉट की तरफ जाएगा और ऐसा झाड़ू मारता हुआ, ठीक है, स्वैप करके जाएगा, स्वीप करके जाएगा, ठीक है, झाड़ू मार के जाएगा, और इसके बीच में कुछ एरिया आएगा। मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ आर वन और V one, V one is the velocity और आर इसका रेडियस है, ठीक है बेटा। तो चलिए हम नेक्स्ट पॉइंट पे देखते हैं। तो ये मैंने यहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ फिर से कर देता हूँ, एक पोजीशन वेक्टर, ठीक है, पी, और कुछ टाइम बाद क्या होगा, ये जो प्लेनेट है ये अपनी पोजीशन चेंज करेगा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, और पोजीशन वेक्टर जो है वो स्वीप करके इस तरफ आएगा और उसको जो टाइम लगेगा दैट इज़ टी टू और वेलोसिटी वी टू, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आर टू, ठीक है, और इसके बीच में जो ये छोटा सा एरिया है इसको मैं इस तरह से रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है बेटा। तो चलिए अब ये दो आ गए हमारे पास, ठीक है, पी वन वी वन, ये V one T one, V two T two. चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं, देखिए फिर से same T three V three और आर थ्री, बीच में जो एरिया है दैट इज़ ठीक है, ये एरिया आ रहा है, ये तीन हमारे पास तीन स्पॉट्स आ गए बेटा, ठीक है। तो जो केपलर है वो क्या बताता है कि बेटा आप यहाँ पर गौर से देखिए कि ये जो तीनों चीज़ें, ये जो तीनों स्पॉट्स है, तीनों स्पॉट्स में जो प्लैनेट मूवमेंट कर रहा है
उसमें क्या है कि जो पोजीशन वेक्टर है वो कुछ एरिया स्वीप कर रहा है। इसको हम लॉ ऑफ एरिया भी इसलिए कहते हैं कि जो पोजीशन वेक्टर है वो कुछ एरिया स्वीप कर रहा है, ठीक है ना। और एक सेकंड में जितना एरिया वो स्वीप करेगा उसको हम कहेंगे एरियल वेलोसिटी। तो इसकी हम डेफिनेशन हम लिखेंगे कि एक सेकंड में ये जो पोजीशन वेक्टर है ये कितना एरिया स्वीप करेगा, कितने एरिया पे ये झाड़ू ऐसे मारेगा, ठीक है ना, उसको हम कहेंगे इसकी एरियल वेलोसिटी। तो मैं डेफिनेशन यहाँ पे डेफिनेशन भी लिख देता हूँ।
वेक्टर है पोजीशन वेक्टर, ये एक सेकंड के अंदर, ठीक है, ये एक सेकंड के अंदर कितना एरिया स्वीप कर जाता है, फिर से एक सेकंड के अंदर कितना एरिया स्वीप कर जाएगा ये, ये जो पोजीशन वेक्टर है, इसको हम कहेंगे we call it aerial velocity, ठीक है। समझ आया? तो मैंने यहाँ पर डेफिनेशन लिख दी है, it is the area swept by position vector in one second, ठीक है बच्चा। फिर से आप लोग देखिए कि मैं तीन स्पॉट्स की स्टडी कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब केपलर का जो लॉ है वो क्या कह रहा है, यहाँ पर आपको एक एरियल वेलोसिटी की बात तो समझ आ गई कि एक जब, अ, ये जो पोजीशन वेक्टर है ये क्या करेगा, ये कितना एरिया स्वेप्ट करेगा एक सेकंड में, ठीक है। अब एरियल वेलोसिटी जो है, यहाँ पर मैं जो लॉ है वो लिख देता हूँ, द एरियल वेलोसिटी, ठीक है, of the planets around the sun remains the same और रिमेन्स कांस्टेंट। इसका क्या मतलब है कि तीनों स्पॉट पे जो एरियल वेलोसिटी है ये बराबर रहेगी, सेम रहेगी, इसमें कोई चेंज नहीं होगा।
तो हम यहाँ पर एक मैथमेटिकल इलस्ट्रेशन देखेंगे कि ये जो है हम किस तरह से इस एरियल, अ, वेलोसिटी को निकालेंगे, ठीक है। तो बेटा ध्यान से देखिए, एक बहुत ही अनोखा और बहुत ही मज़ेदार, एक मज़ेदार चीज़ आपके सामने आने वाली है। तो एरियल वेलोसिटी जो है ये किस तरह से बराबर होगी, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक ट्रायंगल आपको दिख रही है ना, this is a triangle, triangle shape है। तो ट्रायंगल का क्या होता है area, one upon two base into altitude होता है, बेस इंटू हाइट होती है, ठीक है। तो वन अपॉन टू बेस, यहाँ पर बेस क्या है, दैट्स वेलोसिटी वी वन, और हाइट क्या है, क्योंकि एक सेकंड के लिए तो बहुत ही छोटा सा ये है, तो हम इसको हाइट को आर कंसिडर करेंगे, ठीक है बच्चा। ये होगी एरियल वेलोसिटी। या मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ क्योंकि कांस्टेंट है, one upon two V one R one तीनों का मिला के, ठीक है, ये बराबर है one upon two V two R two के, दूसरा वाला, और ये बराबर है one upon two V three R three के, बिकॉज ये सब कांस्टेंट है, इसलिए मैंने यहाँ पर के लिख दिया। ठीक है बच्चा, ये सब कांस्टेंट है, बराबर है। ठीक है, चलिए आगे, इसको मैं इस तरह से भी लिख सकता हूँ, I can put it as ये V one R one is equal to V two R two. ठीक है, तो यहाँ पर आप ये देख लीजिए V one V two is equal to R two upon R one. ठीक है, उसका मतलब है इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, वी वन ये जो है ये it's directly proportional to one upon R one. मैं ये चेंज कर देता हूँ, प्रोपोर्शनलिटी का साइन है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है बेटा? इसका मतलब कि जितनी वेलोसिटी ज़्यादा होगी उतना रेडियस कम होगा, या उल्टा कर देते हैं, रेडियस ज़्यादा तो वेलोसिटी कम, मतलब यानी जितना कोई प्लेनेट किस सन के करीब होगा उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी। ठीक है, उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी और डेफिनेटली उसका रेडियस कम होगा, या अगर रेडियस बड़ा है तो उसका क्या मतलब है, तो वेलोसिटी डेफिनेटली कम होगी। दोनों केसेस में जो है इनका जो एरिया है वो एरियल वेलोसिटी जो है कांस्टेंट रह रही है, क्योंकि अगर एक फैक्टर चेंज हो रहा है तो दूसरा फैक्टर ऑटोमेटिकली क्या है, वो अगर एक बढ़ रहा है तो दूसरा घट रहा है। ठीक है बेटा, तो बच्चों ये बात बहुत ही क्लियर हो जाती है, वाज़ेह हो जाती है कि एरियल वेलोसिटी कभी भी ये हमेशा कांस्टेंट रहता है प्लैनेट्स का। ठीक है, कैसे कि अगर कोई प्लैनेट सन से बहुत ज़्यादा दूर है तो उसका आर बढ़ जाता है, आर के बढ़ने से क्या है, ऑटोमेटिकली जो उसका वी है वो कम हो जाता है, उसकी वेलोसिटी घट जाती है अगर रेडियस बढ़ जाता है। अगर रेडियस उसका जो कम हो जाता है तो उसकी वेलोसिटी बढ़ जाती है। ठीक है, तो इस हिसाब से क्या होता है, अगर एक फैक्टर इसका एक कंपोनेंट बढ़ जाता है तो ऑटोमेटिकली जो दूसरा कंपोनेंट है वो इसका घट जाता है। ठीक है बच्चा, तो ये इससे क्लेरिफाई हो जाता है। और सबसे बड़ी बात कि जितना प्लेनेट सन के क्लोज होगा उतना उसकी जो स्पीड है वो ज़्यादा होगी, जितना दूर होगा स्पीड प्लेनेट के चलने की जो वेलोसिटी है वो उससे क्या होगी, वो बहुत ही, वो उससे दूर अगर होगी तो कम होगी, नज़दीक होगी तो होगी तो बढ़ जाएगी। ठीक है, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम जो उसका थर्ड लॉ है वो डिस्कस करेंगे, प्लस हम जो NEET के क्वेश्चंस हैं उनको भी डील करेंगे इस टॉपिक के related. Till then stay home, stay safe, फ़ी अमानिल्लाह।